हेलो एव्रिवान वेलकम बेक तो दीप ब्रदर्स इस कुलदीप एनाकाजदी आज जो वीडियो हम लेके आये हैं उसमें हम यहीं डिस्कस करने वाले हैं कि इंडिया में अभी इन प्रेजेंट कॉनसा कॉनसा बाइक है जो की टू लेक्स की नीचे है और सबसे अच्छा है सा सब्सक्राइब कीजिए सपोर्ट कीजिए हमें और टेल आइकन के क्लिक कीजिए सताकि आपको नया नोटिफिक्शन आपको मिल जाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो पहला हम जो बाइक की दिखा रहे है यह है हीरो एक्स्ट्रीम 200 जो की 199.6 सी का बाइक है ब्स6 मोटल है जो की पावर जनेरेट करता है 18.1 बहप अट 8000 रप्यम एन मैक्सिमम तॉर्क जो जनेरेट होता है 17.1 न्यूटर मिटर अट 6500 रप्यम यह बाइक सिंगल सिलिंडर येर कूल्ट 5-speed transmission गेर से एक्विप्ट है ये बाइक पिलाल सिंगल चैनल ABS से एक्विप्ट है मगर ये बाद में अफग्रेडेशन होगा डूल चैनल ABS में इसका जो एलिटिक इंस्ट्रूमेटल क्लस्टर है जो की बहुत सरा इंफॉर्मेशन से भरा हुआ है जो की आप देखी पा रहे है इसमें बहुत सरा इंफॉ 149 kg जो की बहुत लाइट वेट है 286 की हिजाब से और ये लाइट वेट होने के वज़े से आपको एक्सेलरेशन और कमफर्ट दोनों ही मिलेगा इस बाइक का जो ग्राउंड क्लेरेंस है वो है 165 mm जो की बहुत अच्छा है और सीट है जो की है 795 mm इसका मतलब कोई भी बज़ती है 12.5 लिटर्स और इसका माइलेज है 40 km पर लिटर इन सीटी राइट और अब हाइवेज में अगर ये बाइक को भागाएंगे तो 43 या 44 km पर लिटर मिल जाएगा अब सबसे सर्प्राइजिंग जो फैक्ट है इस वाइकर जो की ट्वाइट सिका है वो सिंगल चै अन रोड प्राइज बढ़ रहा है ऐस पर कोलकाता ये डिफरेंट स्टेट में डिफर करता है तो आप ये बाइक ले सकता है ये अल्टिमेट कमफरेबल है सीट राइट करने के लिए और तूरिंग करने के लिए अब आता है नेक्स्ट बाइक जो की टीवी एस का है 1250 rpm और मैक्सिमम टर्क जो जनेरेट होता है वह है 14.12 Nm at 7250 rpm इसका जो ब्रेकिंग है वह सिंगल चैनल ABS है और इसका जो इंस्ट्रुमेंटल क्लस्टर है वह फुली डिजिटल है जो की बहुत सरी इंफोर्मेशन से भरा हुआ है इस बाइक का वेट है 149 kg जो की बहुत कर देगा और हैंडलिंग बहुत स्मूध हो जाएगा और आप असानी से यह बाइक हैंडल कर सकते हैं इसका जो फुल टेक क्यापसिटी है वह है 12 लीटर और इसका जो माइलेज है 42 42 किलोमेश पर लीटर इन सिट रहेट और 45 किलोमेश पर लीटर और हाइवेज अब आता है इस बाइक का प्राइस जो कि है 1,35,000 इन इंडिया यह स्टेट वाइस वैरी कृता है अब हमारा लीस्ट में जो नेक्ट बाइक है वह है बजाज की पल्सन नस200 जो 4-stroke SOHC 4-Valve Liquid Cools Triple Spark BS6 compliant का बाइक है जिसका 199.5 cc बाइक है यह इस बाइक का जो पावर जनेर होता है वह है 24.5 PS at 9750 RPM and 18.5 Nm of Docks at 8,000 RPM यह बाइक सिंगल चनल एपेस से एक्वीप्ट है और इसका जो इंस्ट्रूमेटल क्लस्टर है वह एनलोग एन डिजिटल बोत है जिसका टैकोमेटर है आपके अनलोग और सारे के सारे डिजिटल है यह एक स्पोर्ट्स नेकिट बाइक है जिसका इंजिन कर दिस्प्लेस्मेंट हमने तो बताई दिया है इससे हमको पताई चल जाता है कि इस बाइक का जो पावर है बहुत मैसीव वेसे जनेरेट करता है और यह सीटी राइट में भी अच्छा है और आप अगर इससे टूरिंग करना चाहता है एडवेंचर टूर भी आप इससे कर सकते है इस बाइक का जो फ्रूल कैबस यह वह 12 लीटर और इसका महई लैज है वह आलमोस्ट्टी फाइब क्लियम्टेज पर लीटर होगा इन सिटी राइड एंड है और आई वेसमें, शायद यह 38 ये 30 क्लिम्टेज पर लिटर दे सकता है अब आता है इस बाइक का प्राइज जो कि है 1,60,000 इन कोल का था और हम यही बताना चाता है कि यह बाइक लेके आप एडवेंचर टूर या राइड में आप जा सकते हैं लॉंग राइड में आप जा सकते हैं यह बहुत कमफ़टबल बाइक है और इसका जो पावर जनेर्ट होता है वह आपका राइड सक्सेस्फिल होगा और कमफ़र्ट देगा अब आते हैं नेक्स्ट वाइक जो की सुजुकी का है जिक्सर स्फ 152 CC यह है फोर स्ट्रोग सिंगल स्लिंडर या कूल इंजिन जो की 13.6 PS पावर जनेर्ट करता है अट 8000 rpm और 13.8 नीटल में आफ टॉक्स पावर जनेर्ट करता है इस बाइक में बहुत कुछ दिया गया है जैसे कि आप LED हेडलाइट और टेल लाइट सब देख सकते हैं इसका जो इंस्ट्रुमेंट इलस्ट है फुली डिजिटल है बहुत सारी इंफरमेशन आपको मिल जाएगा इसका जो राइडिंग एक्स्प्रिंस है बहुत कमफ़रे है फूल टैग कपसिटी 12 लृटर्श इसका जो मायला जाएगा है तर्फी किलो मेटवेंटेस पर लिटर से 40 किलो मेटे स्परी लीटर हो सकता है और इसका जो राइटिय एक्प्रियंस होगा। है है बेहुत बहुत अच्छा हो गा बहुत राइटिग एगस अच्छा है सिफ इसका जो ड्राबैक्ज है इसका गेर ट्रांस्मिशन बोक्स जो की 5 गेर से वो अगर 6 गेर से equipped होता तो इसका राइटिंग इस्पिरेंस और भी अच्छा होता इस बाइक का जो प्राइज है वो है 1,60,000 इन कोलकता और यह बाइक आपका सीटी डाइट लिए बहुत अच्छा रहाएगा और तूरिंग भी आप कर सकते हैं इस बाइक में लॉंग टूर्स में भी आप जा सकते हैं अब जो नेक्स्ट बाइक है वो है यामा का MT-15VS6 जो की 152cc का इंजिन है लिक्वीट कूल फोर स्ट्रोक एसो एच्छी फोर वल्फ यह हमारे लिस्ट में टॉप टू बाइक में से है जो की बहुत अच्छा बाइक है यह बाइक 18.5 पी एस जनेरेट करता है तेन थाजन र इस बाइक का जो लुक से आप देखी पा रहे है कि इसका जो LED हेडलाइट्स और LED टेल लाइट्स है वो बहुत एग्रेसिव है और इस बाइक का जो सिटिंग पोजिशन है और जो राइडिंग एक्स्परियंस है वो बहुत कमफटेबल है सीटी राइट और हाइवेस में इ यह बहुत सरे इंफरमेशन से भरा हुआ है और इस बाइक का जो हैंडलिंग है जो ग्रीप है जो ब्रेकिंग है बहुत अच्छा है और कमफटेबल एक्स्परियंस रहेगा यह स्पोर्ट्स निकेट बाइक है जो कि बहुत एग्रेसिव लुक्स देता है और बहुत शांद है वो चला सकता है इसका वेट जो कि है 138 kg जो कि बहुत लाइट वेट है जो कि आपका राइटिंग एक्सपरियंस बहुत आसान और कमफटेबल कर सकता है इस बाइक का जो फ्वेल टैंक कपसिटी है वो है 10 लीटर और इसका जो माइलेज है वो है अल्मोस्ट फॉर्टी फ प्राइज है 162,000 इन कोलकाता और यह स्टेट वाइस वैरी करता है अब आता है हमारा लास्ट और फाइनल बाइक जो कि हमारा लिस्ट में सबसे अच्छा और नमबर वन बाइक है जो कि यामा का रवान 5 V3 है यह बाइक सिंगल स्विंटर लिक्विट कूल फोर्ट स्ट्रो 4500 RPM जनेट करता है इस बाइक में ड्वेल चलनल ABS है और इसका जो इंस्ट्रूबंडल प्लस्टर है वह है फुले डिजिटल जो कि बहुत सारे इंफॉर्मेशन से भरा हुआ है इस बाइक का छे गियर्स है और इसका जो स्लिपर क्लाच है यह आपका राइडिंग एक्स्पर बहुत स्मूथ कर देता है और बहुत राइडिंग एक्स्परेंस कमपटेबल हो जाता है और आपको रेफ करने में और एक्सलेट करने में और भी मजा आता है जो की पावर जनेरेट बहुत ज्यादा करता है इस बाइक का जो लुक्स है आप तो देखी पार है बहुत 42-45 km per litre in highways and city right और इसका जो हाइट है वह seat height जो कि है 815 mm इसका मतलब 5.2 feet के ऊपर जितना भी बन्दा है वो चला सकता है इस बाइक का जो वेट है 142 kg जो कि बहुत लाइट वेट है इसका मतलब इस बाइक को आप आराम से एक्सलेट कर पाते हैं हाईवेज में अब आते है इस बाइक का प्राइस जो कि है 1,72,000 इन कोलकता यह स्टेट बाइस वेरी करता है तो हमारे हिसाब से ही सबसे अच्छा बाइक 155 सेक्रिमें में जो कि 1,80,000 के नीचे होगा वह है यह है आर्वान फाइफ वी त्री अब हमारे वीडियो सिक्शन में जाके भी भी हमने डाला है हमारा चैनल में जो फ्रेंज अगर वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट और हमें सपोर्ट कीजिए बाइस सब्सक्राइब आर चैनल एंड क्लिक दर बेल इकन ताकि हमारा जो भी नया नया वीडियो जाने वाला है आपको तु आपको